दोस्तों, किसी भी मामले के अंदर एक FIR नींव का काम करती है। नींव मजबूत होगी तो आपका घर टिकेगा, अदरवाइज धाराशाही हो जाएगा। तो उसी तरह से FIR सही तरीके से इफेक्टिव लिखना ज़रूरी है। तो किन बातों का ध्यान रखें अगर आप FIR दर्ज करा रहे हैं तो? तो सबसे पहले FIR को आपको जितनी जल्दी हो सके घटना के तुरंत बाद दर्ज कराने का प्रयास करना चाहिए। सेम डे आपकी FIR दर्ज हो जाए, इतनी तो कोशिश होनी ही चाहिए आपकी। अगर आप मुलजिमान को जानते हैं तो FIR के अंदर आप उसका नाम लिखें, कहाँ कहाँ चोट मारी, किन किन हथियारों से चोट मारी, ये चीज़ें आप लिखें। अगर आप मुलजिमान को नहीं जानते हैं तो जितनी आइडेंटिफिकेशन आपके पास आ गई है उसकी, जो भी आपने नोट किया कि भाई उसके बाल लंबे थे या उसकी आंख से वो काना था या चश्मा लगाता था, जो भी आपने ऑब्जर्व किया उसका हुलिया, उसका अंकन FIR में ज़रूर करें, जिससे कि पुलिस को उसको पकड़ने में आसानी होगी। बाद में आइडेंटिफिकेशन भी कराती है पुलिस आपसे, तो आपको भी ईजी हो जाएगा। और आइडेंटिफिकेशन क्या होती है इस पर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वो भी, इस बात का ध्यान रखें, तो नेक्स्ट वीडियो में जरूर जुड़ना। इसके अलावा दोस्तों कि अगर आप डिले करते हैं अपनी FIR को दर्ज कराने में, देरी करते हैं, तो देरी का कारण लिखना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज डिसएडवांटेज हो जाएगा। क्योंकि कोर्ट का ये मानना है कि डिले हुआ है तो मस्तिष्क मिले होंगे कई सारे और मिलावट हो गई होगी, फर्जीपन हो सकता है उस FIR के अंदर, तो नेगेटिव जाएगी, इसलिए कारण लिखना जरूरी है। एग्जाम्पल के तौर पे कि घर जो व्यक्ति है वो ज़्यादा चोटिल हो गया था, तो फिर आप पहले प्रायोरिटी से उसको हॉस्पिटलाइज कराएंगे, उसके बाद ही FIR दर्ज कराने जाएंगे, तो ये कारण हो सकता है। और जो कारण होता है वो जेन्युइन आपके पास होगा उस समय, अगर आप डिले कर रहे हैं तो। इसके अलावा दोस्तों कि अगर आप FIR दर्ज कराने जा रहे हैं थाने पर, तो आपको किसी प्रकार की कोई फीस देने की आवश्यकता नहीं है। सरकारी खर्च पर पुलिस आपकी FIR को दर्ज करती है और एक सौ चौवन सीआरपीसी के सब सेक्शन 2 के तहत निःशुल्क कॉपी भी आपको देगी। अब जिस व्यक्ति के चोट आई है उसका मेडिकल आप जरूर करवाएं। अगर आपके चोट आई है तो पुलिस को बोल करके अपना मेडिकल कराएं। मेडिकल भी निःशुल्क होगा, सरकारी खर्च पर होगा। अगर आपके फ्रैक्चर वगैरह है तो फ्रैक्चर होने पर एक्सरे जरूर करवाएं, मेडिकल कराकर घर न बैठे। एक्सरे करवाएंगे तभी ग्रीवियस चोट होगी, अदरवाइज सिंपल चोट काउंट हो जाएगी और अक्यूज को फेवर करेगी। एक्सरे कराएं या मेडिकल कराएं, जो भी इलाज चल रहा है आपका, ये सब फ्री होगा, निःशुल्क होगा, सरकारी खर्च पर होगा। और देखो, ये सरकार का भी संवैधानिक कर्तव्य है कि वो अपनी जनता की रक्षा करे, तो इस स्थिति में पुलिस आपका इलाज करवाती है सरकारी खर्च पर। इसके अलावा दोस्तों, अगर पीड़ित व्यक्ति, आपका परिवार का व्यक्ति जिसके साथ कोई चोट हुई है, जिसके साथ मारपीट हुई है या जिसके साथ अपराध हुआ है, वो व्यक्ति हॉस्पिटलाइज है, तो उस व्यक्ति से पूरी जानकारी लेकर घटना की, उसके बाद ही आपको FIR जाके दर्ज कराना चाहिए। और या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप टेलीफोनिक कॉल करके पुलिस को सूचना दे सकते हैं और जहां पे हॉस्पिटलाइज है वो व्यक्ति, जो पीड़ित विक्टिम, वहां बुला करके उसी के जबान से आप घटना बता सकते हैं, पर्चा बयान वो पुलिस वाला लिख करके लेके जाएगा और उसी को FIR के रूप में दर्ज कर सकता है पुलिस। तो ये भी आप कर सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों आपको ये लिखना ज़रूरी है कि किस जगह पे घटना घटित हुई, किस समय घटना घटित हुई, किस तारीख को घटना घटित हुई, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। और जगह को बिल्कुल स्पेसिफाई करें एग्जैक्ट, ऐसा नहीं कि आपने कोई बड़ा सारा एड्रेस लिख दिया, आप उस एड्रेस के अंदर कहीं स्पेसिफाई करें उस जगह को भी। तो ये मुख्य बातें हैं, आप किसी भी F.I.R को इफेक्टिव रूप से दर्ज कर सकते हैं इस तरह से। उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करके दूसरों को तक पहुंचाएं। ऐसे वीडियो देखने के लिए फॉलो करें दोस्तों। Thanks for watching.